बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गाउं में एक गरीब लड़का था, जिसका नाम राजू था। राजू को अपनी गरीबी के बावजूद एक रहस्यमाई चीज की खोज में जुटने का शौक था। एक दिन उसने एक पुराने पेड़ के नीचे बैठे बुजर्ग से सुना कि एक मानव को उसके साथ अच्छे बुरे के लिए एक जादूई पत्थर मिला है। वह पत्थर किसी की भी भाशा में बोल सकता था, पर उसका उप्योग केवल एक संख्या में कर सकता था। राजू ने पत्थर पालिया और सारे गाउं को इसकी बात सुनाई। लोग लाइन में लगने लगे ताकि वे भी पत्थर का उपयोग कर सकें लेकिन धीरे धीरे लोगों का संख्या बढ़ता गया अब पत्थर को सुनता हुआ बस एक व्यक्ति रह गया राजू खुद उसने अपना संदेश सभी के साथ साजा किया इस पत्थर का उपयोग हमें संयमित रहने की सीख देने के लिए है ताकि हम अपने इच्छा शक्ति को सही रास्ते पर लगा सकें यह कहकर राजू ने पत्थर को धर्ती पर रख दिया और लोगों ने इस सीख को समझा गाव में सुकून शा गया और लोग खुशी-खुशी जीने लगे और उस दिन के बाद से राजू का गाव एक नए द्रिश्टिकोंड से जीने लगा इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि संयमित और सत्तर्क रहना हमें सफलता की उच